आ गई है नवरात्र और नवरात्र में हम लोग को बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो फटाफट से करना होता है। तो फ्रेंड उसके लिए मैं बहुत ही अच्छी अच्छी टिप्स लेके आई हूँ जिससे आप अपने नवरात्र के कामों को बहुत ज़्यादा आसान तरीक़ों से कर सकते हैं और अपना समय भी बचा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड हम वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर मेरी वीडियो आप सबको ज़रा से पसंद आती हो तो चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। पहला टिप्स फ्रेंड ये है कि जब भी हम इस तरह के जो साबूदाने होते हैं उसको भिगोते हैं, जैसे रात में भिगो देते हैं, सुबह इसको बनाते हैं तभी ये अच्छा बनता है। अगर हम इसको नहीं भिगोएँ तो आपको इसको तुरंत भिगोएंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं बनेगा। उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छे टिप्स लेके आए जिससे आप इसको तुरंत भिगो कर और तुरंत यूज कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा फ्रेंड, इस तरह से एक कटोरे में किसी भी बर्तन में आपको इस तरह के जो साबूदाने होते हैं उसको निकाल लेना। अब आपको क्या करना है फ्रेंड, इस तरह से इसमें पानी आपको डाल देना है।
ये
कोई गर्म पानी नहीं है, वैसे ठंडा पानी इसमें डाला है। अब इसको आपको कैसे तुरंत बनाने वाला कैसे बनाना है, उसके लिए फ्रेंड आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको अपने गैस पर जाना है और इसको हल्का सा गर्म कर लेना है। सबसे पहले आपको इस तरह से पानी डाल देना है और इसको एक दो पानी धुल लेना। धुलने के बाद में आपको अपने गैस पर जाना है और इसको हल्का गर्म कर लेना। बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना, नहीं बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर करना है, स्लो फ्लेम पर इसको हल्का सा गुनगुना टाइप का आपको कर लेना। उसके बाद में आपको इसको उतार कर रख देना है। ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये हल्का सा गुनगुना हो चुका है, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं है, बस हल्का सा ये गुनगुना हुआ है। उसके बाद में आपको क्या करना है, कोई भी चीज़ से इसको ढक देना है। बस आपको दस मिनट लगेंगे और ये अच्छे से फूल जाएगा, जिससे आप तुरंत इसको बना सकते हैं। कभी-कभी होता है ना फ्रेंड, हम रात में इसको भूल जाते हैं भिगोने के लिए। अगर आप इस तरह से यूज करेंगे तो आपको तुरंत ये बनाने लायक बन जाएगा और आपका कोई भी टाइम ये वेस्ट करने वाला नहीं है। तो इस टिप्स को आप लोग ज़रूर यूज़ कीजिएगा, क्योंकि रात में हम लोग ये बनाते हैं तो अगर आपको काम करते करते आपने ये नहीं किया है तो आप इसको इस तरह से दिन में भी गर्मा कर इस तरह से अच्छे से आप बना सकते हैं।
आप
देख सकते हैं फ्रेंड, अभी दो ही मिनट नहीं हुआ लेकिन ये अच्छे से फूल गया है। बस आप इसको दस मिनट तक इस तरह से रख कर आप इसको अच्छे से बना सकते हैं। चलिए फ्रेंड, अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट टिप्स की तरफ। क्या होता है फ्रेंड, जब भी हम लोग इस तरह के जो दूध होते हैं उसको गर्म नहीं कर पाते और क्या होता है फ्रेंड, कभी-कभी हमारे घर में लाइट भी नहीं आती है तो इस तरह के जो दूध होते हैं उनको ऐसे ही रख देते हैं जिससे वो फट जाते हैं और आपके सारे दूध जो होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं। उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा टिप्स लेके आए जिससे आपका दूध जल्दी बिल्कुल भी नहीं फटेगा। उसके लिए आपको क्या करना होगा फ्रेंड, उसके लिए आपको मीठा सोडा लेना होगा और दूध में आपको अच्छे से इसमें मिला देना होगा। हाँ फ्रेंड, इसका ध्यान रखिएगा, अगर आप व्रत हैं तो इसका यूज बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि मीठा सोडा है तो मीठा सोडा व्रत में नहीं खाया जाता है। तो आप लोग अगर व्रत है तो इसको मत यूज कीजिएगा, अगर व्रत नहीं है तो आप इसको यूज कर सकते हैं।
जब भी आपके घर में लाइट ना आए या आप किसी कारणवश आप दूध को अच्छे से गर्म ना कर पाए तो आप इसको यूज कीजिएगा, आपका दूध कभी भी नहीं फटेगा।
को
दो तीन घंटा इस तरह आप इसको रख सकते हैं। बहुत ही अच्छी टिप्स है फ्रेंड। और फ्रेंड ये डेली यूज होने वाला टिप्स है, तो इसे आप लोग जरूर फॉलो कीजिएगा, अपने फ्रेंड में इसको जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए फ्रेंड अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट टिप्स की तरफ। नवरात्र में फ्रेंड हम इस तरह के जो सूखे मिर्चे होते हैं उसको मंगाते हैं और उसको हम बहुत ज़्यादा मंगाकर भूजकर और पीसकर डिब्बे में रख देते हैं। उसके लिए जो इसका डंठल होता है, जब इसको हम तोड़ते हैं तो हमारा जो समय होता है बहुत ज़्यादा इसमें लग जाता है।
इस।
एक एक को इस तरह से हम अगर तोड़ेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। उसके लिए आपको क्या करना है फ्रेंड, एक एक कर कर इस तरह से आपको अपने हाथों में लगा देख सकते हैं फ्रेंड वीडियो में। इसी तरह से आपको डंठल तोड़ेंगे तो आपका कोई भी समय नहीं लगेगा। उसके लिए आपको इस तरह से दस पंद्रह मतलब जो मिर्ची होती है इस तरह से आपको ले लेना होगा अपने हाथ में। अब आपको क्या करना होगा फ्रेंड, कोई भी चीज़ का कुछ भी यूज आपको नहीं करना, बस आपको इसको इस तरह से फ्रेंड आपको इकट्ठा कर लेना। उसके बाद में अपने हाथों से इसको आप अच्छे से तोड़ लेंगे। ये देख सकते हैं फ्रेंड एक ही बार में कितने अच्छे से ये कितने सारे इसमें मैंने दस पंद्रह लिया था और आसान तरीक़ों से ये तोड़ जा मतलब टूट जाता है। बिल्कुल भी एक एक करने का कोई भी ज़रूरी नहीं, आप इस तरह से लीजिए और अपने हाथों से इसको तोड़ लीजिए। अब मैं आपको बताऊंगी दूसरा तरीका। दूसरा तरीका बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है फ्रेंड। यहाँ मैंने छन्नी का यूज किया। छन्नी का यूज इसलिए किया किया है फ्रेंड क्योंकि इसको हमको धुलना है। धुलने से ये होगा फ्रेंड कि ये व्रत में खाने लायक बन जाएगा। अगर आप छन्नी से धुलेंगे तो इसका जो सारा पानी है वो निकल जाएगा और जो आपकी मिर्च होती है वो अच्छे से सूख जाएगी, जल्दी ही सूख जाएगी। तो ऐसे आपको दस पंद्रह मिर्ची इस तरह से अपने हाथों में इसको ले लेना है। लेने के बाद में क्या करना है फ्रेंड, अगर आपके हाथों में मिर्ची की जलन होती है, बहुत ज़्यादा होती है, तो आप अपने हाथों से उसको मत तोड़िएगा। इस तरह से इकट्ठा कर लीजिएगा। कोई भी चक्कू लीजिए जिसके जिससे ये आसान तरीक़ों से टूट जाता है। ये देख सकते हैं फ्रेंड मैंने यहाँ बहुत सारी मिर्ची को इकट्ठा कर लिया। अब मैं इसको चक्कू से तोड़कर आपको दिखाऊंगी, जिससे हमारे जो हाथ होते हैं उनमें जलन जो होता है बिल्कुल भी नहीं होगा और ये आसान तरीक़ों से टूट भी जाएगा। ये दो तरीका आप यूज करके बहुत सारी मिर्ची आप तोड़ सकते हैं। देख सकते हैं फिर इस तरह से आपको चक्कू लेना है और इसको एक ही बार में सारे इस तरह से आपको निकाल देना। एक देख, देख सकते हैं फ्रेंड इस तरह से आपको कर देना है और देखिए एक ही बार में कितने सारे जो मिर्ची होती हैं वो आराम से टूट गई हैं। इससे क्या होगा फ्रेंड कि आपका समय तो बचेगा ही और आपके हाथ में जो जलन होती है वो भी कम हो जाएगी और ढेर सारी मिर्ची का डंठल जो होता है वो आराम से आप तोड़ सकते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड ये बहुत ही अच्छा तरीका है फ्रेंड मिर्ची को तोड़ने के लिए। देख सकते हैं फ्रेंड इस तरह से आपको सारी मिर्चियाँ तोड़ लेनी होगी।
ये देख सकते हैं फ्रेंड, एक ही बार में मैंने इतनी सारी मिर्ची आराम से दस मिनट में इसको तोड़ लिया है। ये टिप्स बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है फ्रेंड, इसे आप लोग ज़रूर फॉलो कीजिएगा और अपने फ्रेंड में इसे ज़रूर शेयर मतलब शेयर कीजिएगा। चलिए फ्रेंड चलते हैं अपने हम नेक्स्ट टिप्स की तरफ। क्या होता है फ्रेंड, जब हम इस तरह की जो मिर्ची होती है उसको तोड़ते हैं तो हमारे जो हाथ होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा जलन होने लगती है। उसके लिए बहुत ही अच्छा टिप्स लेके आई हूँ। यहाँ आप दो तीन चीज़ का यूज कर सकते हैं। यहाँ मैंने एक चीज़ लिया जिससे जो आपके हाथ में जलन होता है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। सबसे पहले आपको इस तरह से जो मिर्ची होती है तोड़ने के बाद में अपने हाथों को अच्छे से कोई भी साबुन से अच्छे से आपको धुल लेना। धुलने के बाद में क्या करना है फ्रेंड, आप अपने हाथों पर एलोवेरा जेल लगा लीजिए। अगर एलोवेरा जेल घर का हो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा, अगर घर का ना हो तो आप मार्केट वाला जो आता है उसको भी लगा सकती हैं, जिससे आपके हाथों का जो जलन होता है एकदम से बंद हो जाएगा। और फ्रेंड जब कभी आपको इस तरह से जब मिर्ची तोड़ना हो तो आप अपने हाथों पर उसको धुलने के बाद में इस तरह से एलोवेरा आप लगा लीजिए तो आपका हाथ का जो जलन होता है बिल्कुल भी नहीं होगा। अगर आपके पास इस तरह का जेल ना हो तो आप यहाँ एक काम कीजिएगा, आप जो कोलगेट आता है अपने हाथों पर इसी तरह से लगा लीजिएगा, उससे भी आपका जो जलन होता है मतलब एकदम से बंद हो जाएगा और फिर ये जलन नहीं होगा। आप उसको भी लगाकर ट्राई कर सकते हैं। अगर आपके पास एलोवेरा जेल हो तो आप उसी का यूज कीजिएगा, अगर ना हो तो उसका भी यूज आप कर सकते हैं। इसको लगाने के बाद में आपको पाँच मिनट तक इसको ऐसे ही छोड़ देना है। पाँच मिनट बाद में आप इसको धुल लीजिए। धुलने के बाद में आप देखेंगे जितनी भी आपके हाथ में जलन हो रही होगी वो एकदम से बिल्कुल ही आपके हाथ में जलन नहीं होगा। कभी-कभी मेरे पास जेल रहता तो मैं उसका यूज करती हूँ, अगर जेल नहीं होता है तो हम जो कोलगेट होती है वो तो हर किसी के घर में ईज़िली मिल ही जाता है, तो आ, मैं कभी-कभी उसको भी यूज करती हूँ। दोनों चीज़ बहुत ही ज़्यादा अच्छा है इसको ख़त्म करने के लिए। तो ये टिप्स आप सबको पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए फ्रेंड अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट टिप्स की तरफ। जब भी हम नवरात्र में इस तरह के जो धनिया होता है उसको धुलकर ही पीस कर इसको रखते हैं, क्योंकि नवरात्र में खाना होता है तो उसको धुलकर ही यूज करते हैं। तो फ्रेंड उसके लिए आपको इसको धूप दिखाना होता है। धूप फ्रेंड इसमें बहुत ज़्यादा कम निकलता है, उसके लिए बहुत ही अच्छी ट्रिक लेके आई कि इसको आप कुछ ही देर में अच्छे से कैसे धुलकर सुखा भी सकते हैं। तो फ्रेंड इसके लिए आपको क्या करना होगा, इस तरह से धनिया कोई भी बर्तन में आपको निकाल लेना। निकाल लेने के बाद में आपको क्या करना है फ्रेंड, आपको छन्नी ले लेनी है। अगर आपके पास वो प्लास्टिक वाली छन्नी होती है वो ले लीजिए, नहीं तो जो इस तरह की जो स्टील की छन्नी आती है उसको आपको ले लेना है। अब आपको क्या करना है फ्रेंड, जो था, थाली था उसको नीचे आपको इस तरह से रख लेना है और उसमें पानी डालकर इस तरह से आपको धुल लेना है। आपका जो धनिया है वो आधे घंटे में एकदम से सूख जाएगी, कम धूप होगा तब भी ये अच्छे से सूख जाएगी। छोटी सी ट्रिक है लेकिन अच्छी ट्रिक है, इसे आप लोग फॉलो ज़रूर कीजिएगा। और जो ये पानी बचा इसे आप अपने पौधे में डाल सकते हैं। वीडियो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।